सभी सफलताओं की कुंजी है सुन्दरकाण्ड का पाठ। दोस्तों नमस्कार, Optimum videos dehradun में आपका स्वागत है। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे भविष्य में आने वाले मेरे वीडियोस आपको मिलते रहें। हनुमान जी को जल्दी से प्रसन्न करने के लिए सुन्दरकाण्ड का पाठ किया जाता है। इस पाठ को नित्य करने वाले व्यक्ति के जीवन में नई खुशियों का संचार होने लगता है। हर तरफ से उसको सफलताएं मिलने लगती हैं। सुन्दरकाण्ड का पाठ करने से कुछ विशेष लाभों के बारे में आइए जानते हैं। सबसे पहले जानते हैं इस कांड को सुन्दरकाण्ड ही क्यों बोला जाता है। हनुमान जी सीता की खोज में लंका गए और लंका त्रिकुटाचल पर्वत पर बसी हुई थी। त्रिकुटाचल का मतलब तीन पर्वत। पहला पर्वत है सुबैल पर्वत, जहाँ पर युद्ध हुआ था। दूसरा है नील पर्वत, जहाँ पर राक्षसों के महल बसे हुए हैं। तीसरा पर्वत है सुंदर पर्वत, जहाँ पर अशोक वाटिका थी और यहाँ पर हनुमान जी की सीता जी से भेंट हुई थी और यही इस कांड की प्रमुख घटना थी, इसलिए इस कांड का नाम रखा गया सुन्दरकाण्ड। सुन्दरकाण्ड का पाठ अनेक शुभ अवसरों पर कराया जाता है, क्योंकि इससे जीवन की परेशानियां खत्म होती हैं, सभी काम बनते हैं और आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होती है। अनेकों विपरीत परिस्थितियों में भी इसका पाठ करना चाहिए। माना जाता है कि सुन्दरकाण्ड का पाठ करने से बजरंग बली की विशेष कृपा प्राप्त हो जाती है, इसलिए इसका पाठ नियमित रूप से करना चाहिए। हनुमान जी ने अपनी बुद्धि और बल से सीता जी की खोज की थी, इसलिए उनकी सफलता के लिए भी सुन्दरकाण्ड को याद किया जाता है। सुन्दरकाण्ड का पाठ करने से मनुष्य में अत्यधिक आत्मविश्वास पैदा होती है और मानसिक रूप से हर कार्य को करने के लिए वो तैयार हो जाता है और कार्य को पूर्ण करता है। शास्त्रों में हनुमान जी की कृपा प्राप्त करने के लिए कई उपाय बताए गए हैं, ये उनमें से एक प्रमुख उपाय है। तो दोस्तों सुन्दरकाण्ड का पाठ कीजिए और जीवन में पाइए सफलता ही सफलता। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे सभी लोग इसका फ़ायदा उठा सकें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद।